ओके कैमरा में जब भी मेरा डायलोक फ्री सो उसके बाद मेरे सूर के नाक जैसे लिफ्ट को जूम इन जूम आउट करना ओके एसे ही चलेगा जैसे मैं चलाओंगी ऐसे ही चलेगा ठीक है और एक भारती वुजिर्अजम नरेंदर मोध कांखोल के सुन्लो मोधी ऐसे ही चलेगा ऐसे ही चलेगा अच्छा नाजरीन हमारी खुद की पोर के आवाम कहां पर अपने जजबिक से जहालियत फैलारी है हम इस पर बिलकुल अमल नहीं करेंगे लेकिन भारत के वजीरे आज हम मोदी कहां पर सांस ले रहे हैं इस पर भी हम भैस करेंगे क्योंकि जो वो सी ओटू छोडेंगे उसका सी हम अप सिरफ एक ही बिजनस होवे ट्रांसपोर्ट का कहा का बिजनस होवे बीच में नाबोर जैसे नरेंदर मोदी का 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 बीच में नाबोर जैसे तो देखा नाजरीन हम पूरी तरह डिपेंड है भारत के वजीर आजम मोदी और भारत पर बात तो सही है मोदी हक और सच के रास्ते पर खड़े हैं सच कहने में हिचक जाते नहीं हैं बड़े से बड़े ताकतवर की आँखों में आँखें डाल कर बात करने की हिम्मत रखते हैं इसी बात पर नाजरीन पीओ के बनेगा हिंदुस्तान कान खोल के सुन लो मोदी आई लव यू फिल यू मेरी मी इसी लिए मैं हर वक्त बोलती हूँ मोदी मोदी क्योंकि मेरा दिल आ गया है तुम पर मोदी अच्छा नाजरीन एक बात और बता दूँ मैं हूँ खास चमची अपने मुल्क बिखारिस्तान के वजीरिव आजम्पद के दावेदार कतोरा खान की अन को जिताने के लिए मैं कुछ भी करूँगी भारत के खिलाब जहर भी उगलूँगी मोदी के खिलाब भी जहर उगलूँगी मगर क्यों कटोरा खान साद को जिताने के लिए मैं उनकी चोथी बेगम बनने के लिए भी तैयार हूं फैसल यह चेक करो इसका क्या मसलह वानी आरी हो उनको तीक कर को तो ना लाइट जिनको उवाज आरी है वो सुने इमरान खान आे लब यू इतनी मेरी एहम तक्रीर आज मिस्स कर दे रही थी यहीं नहीं अभी और सुनिये इम्रान खान, I just love you अच्छा नाजरीन मुझे आते हैं दोगलेपन के दोरे कभी मैं भारत के वजीर आजम मोदी से बे इंत्या मोबत करती हूँ और कभी कभी मैं उनके खिलाफ जहरीली नागिन बनके इतना जहर उगलती हूँ कि भारत भारत और भारत के भारत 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 के रौ भार नरेंदर मोदी भारत इंडिया इंडिया भारत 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 मोदी यानि भारत रौ भारत ही हूँ कि वो जहर भी अम्रित बन जाता है जहर की प्यार है तीरा चुमा ओ मोदी वाका सीरा है तूम तूद मांगोगे हम खीर देंगे तूम कश्मीर मांगोगे हम खीर देंगे बड़े नारे लगा लिए दूद मांगोगे तो खीर देंगे कश्मीर मांगोगे तो चीर देंगे मैं बताओं कान खोल के सुन लो कान खोल के अब वक्त आ गया है कि हम तूम से कश्मीर भी लेंगे जरूरत पड़ी तो तुम्हें और तुम्हारी मोधी सरकार को चीर के रख देंगे इंशाला याद रखना मेरे अलफाज देश के सामने सतर साल से एक और बड़ा चलेंग था जिसे कुछ दिन पहले भारत ने फैरवेल दे दिया है यह विशा है आर्टिकल 370 का आर्टिकल 370 का इस्तेमाल करके तुमने कस्मेरी इंफरादी हैसियत को खतम कर दिया क्या समझती हो तुम खुद को नरेंदर मोधी तो गाइस यह था फिजा खलीपा का रोष्ट आपको कैसा लगा आपने थोड़ स कमेंट सेक्शन में जरूर लिखना और मैं कितनी मैच कर रही हूं फिजा खलीपा से इसके लिए मैंने बहुत मैंद किया आपने मेरा व्लोग तो देखा ही होगा तो पता चल गया होगा और साथ ही मेरे जो डायलोग डिलेवरी या फिर मतलब किस हद तक मैच की तो आप जरूर बताना और हां साथ ही आपको पार्ट टू भी चाहिए तो भी बता देना कमेंट में क्योंकि मेरे पास अभी स्क्रेप्ट बहुत जादा लिखे थी मैंने दस दिन में तो यह सिर्फ उस भी बाकी है मेरे दोस्त धिक्चर अभी बाकी है मेरे दौस्त और साथ ही अगर उस चाहिए तो मेरे चैनल पर वनगे सुप्सक्राइब कर दो मैं जिस दिन वन और के और इस ना आईला सार्गा रोष्ट कर दूंगी तो आज़ोंके लिए इतना ही बंडे मातर सिर्भल लॉ आपने सबसे पहले घबराना नहीं है क्या दो अच्छा नाजरीन एक बात और बता दू मैं हूँ खत्म यार एक नट सोरी सोरी बाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइब गया